नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों, Budget uncertainty, बजट अनिश्चितता क्या है? How is risk managed in projects, subject project management, budget uncertainty and how to risk managed in project. तो सबसे पहले हम बात करेंगे Budget uncertainty के ऊपर। Budget uncertainty से मतलब क्या है और इसको आप किस प्रकार से देखते हैं। अब जैसे कि हम बात करें अनसर्टेनिटी मींस अनिश्चितता, तो इसका मतलब है यदि हम एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि हम देखें भोपाल मेट्रो, इंदौर मेट्रो, जो हमारे मेट्रो के प्रोजेक्ट थे, ये प्रोजेक्ट थ्री फोर इयर्स पहले से स्टार्ट हुए थे। गवर्नमेंट ने मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए जो बजट रखा था, जो बजट डिसाइड किया था, क्या चार साल पहले डिसाइड किए हुए बजट में चार साल बाद जब हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो रहा है तो क्या उतने बजट में कंप्लीट हो जाएगा? यदि नहीं होता है और ज्यादा बजट की जरूरत पड़ती है, तो ये क्या है? अनिश्चितता है। क्योंकि करंट में हम किसी भी प्रोजेक्ट के लिए जो बजट निर्धारित करते हैं, जो बजट डिसाइड करते हैं, ये जरूरी नहीं कि जब तक हमारा थ्री फोर इयर्स में प्रोजेक्ट का काम कंप्लीट होगा वो इतनी ही बजट के अंदर कंप्लीट हो जाए। हो सकता है कि आपका बजट कम लगे, जो आपने डिसाइड किया है हो सकता है ज्यादा लगे, क्योंकि ये ना हम बता सकते हैं ना आप बता सकते हो। तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर होता है उसी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जब भी हम किसी भी बजट को निर्धारित करते हैं और हम किसी भी प्रोजेक्ट को लेते हैं तो सारे फैक्टर्स को कंसीडर करते हुए निर्धारित किया जाता है। तो Budget uncertainty यही कहलाती है एक्चुअल में। तो budget uncertainty means unexpected increasing और decreasing the cost of any project. किसी भी प्रोजेक्ट की अनएक्सपेक्टेड, अनचाही कॉस्ट बढ़ जाना, कम हो जाना, the future cost of the any project भी कैन not predict. किसी भी प्रोजेक्ट की भविष्य की जो कॉस्ट है उसको हम अनुमान नहीं लगा सकते। And the cost of project and increase may increase और डिक्रीज।
And the cost of project, और प्रोजेक्ट की कास्ट बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है during the development of project. जैसे जैसे प्रोजेक्ट पे हमारा काम होता जाएगा, डेवलप हो जा, होता जाएगा प्रोजेक्ट, तो कीमत या तो बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी। तो ये डिपेंड क्या कर, किस पे करेगा? हो सकता है कि जैसे आपके प्रोजेक्ट को फोर इयर्स कंप्लीट होने में लग रहे हैं, तो चार साल पहले जो आप सरिया परचेस कर रहे थे, <coughs> जो सीमेंट परचेस कर रहे थे, उसकी प्राइस 20% नीचे हो और चार साल बाद इन सभी मटेरियल्स की प्राइस 20% तक बढ़ चुकी हो, तो प्रोजेक्ट की कास्ट तो बढ़ेगी। और ये कास्ट चार साल बाद की आप सोच ही नहीं सकते थे कि इतना प्राइस इंक्रीज होगी, ना सीमेंट की, ना आपकी ईंट की, ब्रिक्स की, ना आपके कंक्रीट की, इन सभी का अनुमान लगाना भविष्य का संभव नहीं। तो इसको हम क्या बोलते हैं? Budget uncertainty. मींस ये क्या कहलाती है? This phenomena is known as budget uncertainty. All projects manager are try to reduce uncertainty and estimate the project cost on current conditions. जितने भी हमारे प्रोजेक्ट मैनेजर्स होते हैं, जिनकी जवाबदारी होती है किसी भी प्रोजेक्ट में अनसर्टेनिटी को कम करने की, क्योंकि इसमें अनसर्टेनिटी जो हमारे मैनेजर है जो इसको डिसाइड करते हैं, उनकी जवाबदारी होती है कि जब भी हम किसी भी प्रोजेक्ट की कीमत को क्या करते हैं, बजट निर्धारित करते हैं, तो सभी चीजों को देखते हुए बजट को निर्धारित किया जाता है, अनुमान लगाया जाता है, क्योंकि हमें मालूम है भविष्य में इसकी प्राइस बढ़ सकती है। हमने चार साल का टाइम दिया है प्रोजेक्ट कंप्लीशन के लिए, साढ़े चार साल भी लग सकते हैं, पांच साल भी लग सकते हैं। तो जैसे आपका टाइम बढ़ेगा तो इसकी जो बजट का जो खर्चा है, कॉस्ट है, वो भी बढ़ती जाएगी। तो जो घटना बढ़ना, ये जो हमारे किसी भी प्रोजेक्ट के दौरान हमको फेस करना पड़ता है, यही क्या होती है, अनिश्चितता। कोई भी चीज निश्चित नहीं है, क्योंकि फ्यूचर का अनुमान हम नहीं लगा सकते। तो ये जो सारी फिनोमेना होती है, that is called budget uncertainty. Okay, now how is risk manage in projects. किसी भी projects के अंदर हम खतरे के लिए, रिस्क के लिए, जोखिम के लिए कैसे कम कर सकते हैं। अब बात आती है कि how is risk managed in project. Project के अंदर जोखिम को कैसे मैनेज कर सकते हो? तो there are many parts to managing risk, including a formal process to plan for risk and several strategy such as identifying future challenge.
सबसे पहले हमें भविष्य के चैलेंज को पहचानना पड़ेगा कि भविष्य में क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं। जैसे हमने प्रोजेक्ट लिया और प्रोजेक्ट के लिए हमने समय सीमा फिक्स की कि भैया इस प्रोजेक्ट को हमें पांच साल के अंदर हर हाल में कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले आपको ये पहचानना पड़ेगा कि पांच साल के अंदर क्या-क्या स्थिति बन सकती है, क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं। यदि हम इनको एक सही अनुमान लगा पाएं तो हम अपने जो बजट की रिस्क है या अनसर्टेनिटी है इसको कम कर सकते हैं। Second, analysis of risk. आपने बजट में किस तरह की समस्याएं आ सकती हैं, यदि इसको सही तरीके से एनालिसिस कर लिया कि इससे क्या-क्या खतरे हो सकते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, इनका अच्छे से यदि हम अनुमान लगा लें, सही से इसकी स्टडी कर लें, तो हम Budget uncertainty को रिड्यूस कर पाएंगे। Third point, create a risk management plan. इसके बाद हम एक रिस्क मैनेजमेंट प्लान को डेवलप करें, क्रिएट करें और उस प्लान के अनुसार ही हम अपने प्रोजेक्ट पे यदि काम करेंगे तो हमारी जो Budget uncertainty है उसको मैनेज किया जा सकता है। फोर्थ पॉइंट है correct evaluations of project cost. अब बात आती है कि जब हम चार साल पहले इस प्रोजेक्ट की बजट का इवैल्यूएशन कर रहे थे, इसकी कॉस्ट का इवैल्यूएशन कर रहे थे, यदि हमने सही तरीके से इवैल्यूएशंस किया होता तो हो सकता है कि आपकी जो बजट में अनसर्टेनिटी आ रही है ये आपको फेस नहीं करना पड़ती, क्योंकि हमें मालूम है समय समय पे न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज आ रही है, गवर्नमेंट के डिफरेंट टैक्सेस अप्लाई होते रहते हैं, इसलिए हर साल हमारी जो प्राइस है वो बढ़ती ही जा रही है। चाहे आप कंक्रीट की बात करो, ब्रिक्स की बात करो, सीमेंट की बात करो, या जितने भी हमारे बिल्डिंग्स मटेरियल्स हैं, किसी भी प्रोजेक्ट में जितने भी हम लेबर की बात करें, जो लेबर हमारे लिए हंड्रेड रुपी पर डे के हिसाब से मिलती थी, आज वो three hundred, six hundred, eight hundred rupees per day में मिलती है। तो ईयर बाय ईयर क्या है कि ये प्राइस हैं जो कि इंक्रीज होती जा रही हैं, इसलिए आपको प्रोजेक्ट का यदि सही कास्ट यदि आपने अनुमान लगाया होता चार साल पहले तो आपकी जो अनसर्टेनिटी है वो खत्म हो जाती। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है ड्यूरेशन ऑफ प्रोजेक्ट कंप्लीशन। हमारा जो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट के कंप्लीशन की जो समय सीमा है, यदि इस समय सीमा के अनुसार ही हम काम करते हैं तो अनसर्टेनिटी को रिड्यूस किया जा सकता है। मींस क्या होता है कि जब हम चार साल पहले किसी प्रोजेक्ट का टेंडर पास होता है और जो उसका कॉन्ट्रैक्टर होता है वो एक समय सीमा बोलता है, गवर्नमेंट बोलती भाई आपको चार साल के अंदर या दो साल के अंदर इस ब्रिज को बना के रेडी करना है। जैसे मेट्रो का काम हमारे थ्री फोर ईयर से रनिंग में है, लेकिन जब हम समय सीमा में काम नहीं कर पाते हैं, कभी हमको लेबर नहीं मिल रही है, कभी हमारा मटेरियल नहीं आ पा रहा है, कभी जहाँ पे हमारे इसके लाइनिंग डालना है वहाँ पे परमिशन नहीं मिल रही है, तो हमारा प्रोजेक्ट डिले होता जाता है। डिले होता जाता है तो जितना समय सीमा से ज़्यादा प्रोजेक्ट हमारा डिले होगा, इसमें बजट हमारा ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मीन्स ये भी क्या है, एक अनसर्टेनिटी। तो ड्यूरेशन ऑफ प्रोजेक्ट कंप्लीशन, इस पे हमको बहुत अच्छे से काम करना पड़ेगा कि जो हमने किसी को कमिटमेंट किया है उस कमिटमेंट के अनुसार ही काम होना चाहिए। मॉनिटरिंग, इसके बाद आता है मॉनिटरिंग। आजकल क्या होता है, हम जानते हैं सभी की मेंटेलिटी इस तरह से हो गई है कि काम करना ही नहीं चाहते, फोकट का खाना सभी चाहते हैं, कोई भी ईमानदारी से वर्क को परफॉर्म नहीं करना चाहता। और यदि आप अपने प्रोजेक्ट की टाइम टू टाइम मॉनिटरिंग नहीं करोगे तो सिक्स मंथ का काम आप नोट करके चलिए एट या टेन मंथ में कंप्लीट होगा। और यदि आप प्रॉपर मॉनिटरिंग करते हो तो आपका प्रोजेक्ट समय सीमा में ही कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो हमारे पैरामीटर्स हैं, यदि इन पैरामीटर्स को प्रॉपरली यदि हम परफॉर्म करते हैं तो जो बजट की अनसर्टेनिटी है उसको रिड्यूस किया जाता, किया जा सकता है। अब आप ही को देख लो, आप वीडियो देखने के बाद भी वीडियो को लाइक नहीं करते। जब आप किसी का अच्छा नहीं सोच सकते हो तो आप कैसे सोच लेते हो कि आपके साथ अच्छा होगा। तो ये मेंटलिटी जो आपकी है या जो वर्कर की मेंटलिटी होती है, इसको बदलना बहुत जरूरी है। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.